हेलो एडरीवन वेलकम टो आरमाटो मॉबाइल्स दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक बहुती अमेजिंग अपडेट लेगर कर आया हूँ महिंद्रा एक्सवी 4W के बारे में महिंद्रा अपनी एक्सवी 4W को जल्दी भारत में लाउंच करने जा रही है आज मैं आपको म बारे में बहुत ही एक अमेजिंग अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने महिंद्रा की आने वाले टॉप 5 SUV के बारे में बताया था अगर आप सारी जन कर जाना चाते हो लिंक मैंने डिस्क्रिप् ना हो दोस्तों एक सीवी 4W के बारे में जाने से पहले मैं आपको एक सीवी 5W के बारे में कुछ बताना चाहूंगा एक सेवन सीटर सीवी है इस गाड़ी को इंडिया में 2011 में लांच किया था 2015 में इस गड़ी को एक फेसलिफ्ट अपडेट मिला था उसके बाद कंपनी ने इस गाड़ी में कोई अपडेट नहीं किया काफी टाइम से इस गाड़ी की नेक जेनरेशन को इंडिया में टेस्टिंग के दौरान स्पोर्ट किया गया और एंडि में आगर के कंपनी ने एक टीजर जारी कर दिया जिसमें कंपनी ने बताया कि एक सेवी 5W के प्रोड़क् एक सेवी सेग्मेंट में लांच किया जाएगा जैसे में आपको हेंडे की प्रेटा किया की सेल्टाव स्टार्ट की हैडर और एमजी की हेक्टर जैसी 5-seater compact SUV देखने को मिल जाती है दोस्तों अब आप कहेंगे कि महींदरा ने काफी जादी confusion फैला रखी है पहले कह रहे थ एक सेवी इसकी पूरी पूरी एक सीरीज लेकर किया दिया जिसमें कई न्यू प्रोडट्स को इंडिन मार्केट में लौंच किया जाएगा आने वाले टाइम में पहली होगी केवी 1डबलो को रिपलेस करके उसके जगए 1डबलो को लाया जाएगा जिसके बार में आपको बता रहा हूं एक्सवी सेवन डबलों को लाया जाएगा सेवन सीटर सेवी सेगमेंट में इसके लबा स्कॉर्पियो के नेक जनरेशन पर महिंद्रा काम कर रही है और पांच भी होगी एक्सवी नाइन डबलों को जो अलतुरस जीफोर को रिपलेस करेगी दोस्तों महिंद्र चाहती तो कॉम्पैक्ट सेवी सेगमेंट में महिंद्रा एक बहुत ही नियूर प्रोडट को इंट्रेडियूस कर सकती थी बट कंपणी ऐसे नहीं कर रही है क्यों नहीं कर रही है इसके बीछे बहुत ही बड़ा रीजन है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं एक्चुली जब एक ऑटोनमस कंपणी एक कार को डेवलप करती है तो करीब सिर्फ एक कार को ही डेवलप करने में थाउजन करोड रुपीस इंवेस्ट कर देती है और महिंद्रा तो टोटल फॉर तु फाइफ नियूर प्रोड़ट्स पर काम कर रहा है जिसमें एक से वी व मैनुफेक्चरिंग प्लांट नहीं है महिंद्रा के पास इंडिया में टूटल तीन प्लांट है जिसमें दो प्लांट में कारों को मैनुफेक्चर किया जाता है और धर्ड प्लांट में कमेशिल वीकल्स यानि टेक्टरों को मैनुफेक्चर किया जाता है दोस्तों आज मैं लोगो इंडिया में लॉंच कर देती है तो फिर उसकी डिमांड को कहां तक फुल्फिल कर पाएगी इसलिए महिंदर अपनी नियू कार्स के लॉंचिंग को बार बार डिले करती ही जा रही है तो यही है सिबसे बड़ा रीजन गाड़ी लॉंच ना करने का आई होप आपको यही वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना चैनल को अगर आपने पितक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आपसे आने वाले वीडियो कब बमेस ना हो और अगर आप मुझे फेस्बुक पे या इंस्टा करना चाहते हो तो लिंक में ने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप जा करके मुझे फॉल्ट कर सकते हो थैंक्स फॉर वाचिंग ओके टिक क्यार बाबाए